एक तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में देश में आज 5G की शुरुआत हुई तो वहीं दूसरी तरफ पश्चिम जिला दिल्ली पुलिस ने डीसीपी घनश्याम बंसल के नेतृत्व में बुजुर्गों के सम्मान और उन्हें प्रोत्साहन देने के लिए खास कार्यक्रम का आयोजन किया। वृद्ध व्यक्तियों के अंतर्राष्ट्रीय दिवस 2022 के अवसर पर वरिष्ठ नागरिकों के लिए स्मार्ट एल्डर कार्यक्रम नामक एक विशेष अभियान डीसीपी पश्चिम जिला कार्यालय परिसर जनकपुरी में आयोजित किया गया था। इस कार्यक्रम को पहली बार मार्च 2022 के महीने में 24/7 एनजीओ के सहयोग से पश्चिम जिला दिल्ली पुलिस द्वारा शुरू किया गया था। इस अभियान में कुल 44 वरिष्ठ नागरिकों ने साइबर अपराध जागरूकता, सोशल मीडिया उपयोग और साइबर सुरक्षा के संबंध में क्रैश कोर्स में भाग लिया। SHO cyber PS west district ने सत्र का संचालन किया, जिसके बाद सभी प्रतिभागियों यानी स्मार्ट बुजुर्गों को DCP west district IPS Ghanshyam Bansal द्वारा सम्मानित किया गया। पश्चिम जिला दिल्ली पुलिस ने वरिष्ठ नागरिकों के साथ केक काटकर और उसके बाद एक सांस्कृतिक कार्यक्रम के द्वारा वृद्ध व्यक्तियों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया। DCP west district Ghanshyam Bansal ने बाद में सभा को संबोधित किया और वरिष्ठ नागरिकों को संवेदनशील लक्ष्य बनाकर साइबर अपराधों के बारे में बात की और जोर देकर कहा कि वरिष्ठ नागरिकों की सुरक्षा हमेशा हमारी प्राथमिकता है। उल्लेखनीय है कि इस अनूठी पहल से अब तक बड़ी संख्या में पश्चिम जिले के वरिष्ठ नागरिक लाभान्वित हो चुके हैं। DID news सकारात्मक मीडिया टीम की ओर से आप सभी को नवरात्रि और दशहरा की हार्दिक शुभकामनाएं।
और अधिक खबरों के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल Dainik India Darpan को अभी सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।